नमस्कार, स्वागत है आपका Jansatta में। मैं कृष्णा शुक्ला लेकर आई हूँ आपके लिए खेल जगत की बड़ी खबरें। पृथ्वी शॉ ने 11 जनवरी 2023 की सुबह वो कर दिखाया जो कभी सचिन तेंदुलकर, विराट कोहली और रोहित शर्मा जैसे दिग्गज खिलाड़ी भी नहीं कर पाए। पृथ्वी शॉ ने Ranji trophy elite group B में असम के खिलाफ मैच में बुधवार सुबह अपना तिहरा शतक पूरा किया। पृथ्वी शॉ ने सिर्फ 326 गेंद में अपना तिहरा शतक पूरा किया। पृथ्वी शॉ का रणजी ट्रॉफी में यह पहला तिहरा शतक है। इसके साथ ही पृथ्वी शॉ रणजी ट्रॉफी में तिहरा शतक, विजय हजारे ट्रॉफी में दोहरा शतक और सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में शतक लगाने वाले पहले भारतीय बन चुके हैं। पृथ्वी शॉ तिहरा शतक लगाने वाले मुंबई के आठवें बल्लेबाज हैं। उनका पिछला सर्वश्रेष्ठ स्कोर 202 रन था। असम के खिलाफ मैच में पृथ्वी शॉ ने 107 गेंदों में शतक, 235 गेंदों में दोहरा शतक और 326 गेंदों में तिहरा शतक पूरा किया। हालाँकि पृथ्वी शॉ 400 रन का आंकड़ा छूने से चूक गए, लेकिन रणजी ट्रॉफी इतिहास का दूसरा सबसे बड़ा व्यक्तिगत स्कोर अपने नाम करने में सफल रहे। पृथ्वी शॉ को रियान पराग ने तीन सौ उनहत्तर रन के निजी स्कोर पर आउट किया। पृथ्वी ने आउट होने से पहले अजिंक्य रहाणे के साथ 510 गेंद में 401 रन की साझेदारी की। इसमें उन्होंने दो सौ अट्ठावन गेंद में दो सौ बासठ रन बनाए, जबकि रहाणे ने दो सौ बावन गेंद में 131 रन बनाए। पृथ्वी शॉ ने महज तीन सौ इकसठ गेंद में 350 रन के आंकड़े को पार कर लिया था। इस बीच मुंबई के कप्तान अजिंक्य रहाणे ने भी अपना शतक पूरा किया। अजिंक्य रहाणे और पृथ्वी शॉ की पारियों की मदद से मुंबई 590 रन का आंकड़ा पार कर चुकी है। श्रीलंका के खिलाफ पहले वनडे में टीम इंडिया ने सड़सठ रन से जीत दर्ज की। रोहित शर्मा और शुभमन गिल की ओपनिंग जोड़ी ने इस जीत की नींव रखी। विराट कोहली ने भी शानदार शतक जड़ा। वहीं मोहम्मद सिराज ने किफायती गेंदबाजी की। उमरान मलिक ने अपने पेस से श्रीलंकाई बल्लेबाजों पर कहर बरपाया। आइए नजर डालते हैं टीम इंडिया की जीत के प्रमुख कारणों पर। रोहित शर्मा और शुभमन गिल की ओपनिंग जोड़ी ने टीम इंडिया के बेहतरीन शुरुआत दिलाई। दोनों के बीच 19.4 ओवर में एक रन की साझेदारी हुई। शुभमन गिल ने 60 गेंद पर 70 रन और रोहित शर्मा ने सड़सठ गेंदों पर तिरासी रन जड़े। काफी दिन बाद टीम इंडिया के टॉप ऑर्डर को इस इंपैक्ट के साथ बल्लेबाजी करते हुए देखा गया। रोहित शर्मा और शुभमन गिल ने अच्छी शुरुआत देकर बड़े स्कोर की नींव रखी तो विराट कोहली ने शतक जड़कर टीम इंडिया को तीन रन के मजबूत स्कोर तक पहुंचाया। उन्होंने 80 गेंदों पर 12 चौके और एक छक्के की मदद से 113 रन जड़े। तीन सौ चौहत्तर रन का टारगेट बड़ा था, लेकिन टीम इंडिया जब गेंदबाजी के लिए उतरी तो ओस उसके लिए चिंता की सबब थी। मोहम्मद सिराज ने शानदार गेंदबाजी करते हुए दो ओवर में दो विकेट झटके। उन्होंने पहले अविष्का फर्नांडो को पांच और फिर कुशल मेंडिस को डक पर आउट किया। उन्होंने एक ओवर में तीस रन देकर दो विकेट लिए। वहीं टीम इंडिया के सबसे किफायती गेंदबाज भी वही रहे। टीम इंडिया के स्टार तेज गेंदबाज उमरान मलिक ने अपने रफ्तार के से कहर मचा रखा है। उन्होंने श्रीलंका के खिलाफ वनडे में एक सौ एक सौ छप्पन किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गेंद करके सनसनी मचा दी। इंटरनेशनल क्रिकेट में किसी भी भारतीय गेंदबाज ने इतनी रफ्तार से गेंद नहीं की है। इससे पहले सबसे तेज गेंदबाज करने का रिकॉर्ड भी जम्मू एक्सप्रेस के ही नाम था। श्रीलंका के खिलाफ पहले टी ट्वेंटी में उन्होंने 155 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गेंद की थी। इस गेंद पर उन्होंने श्रीलंका के कप्तान दासुन शनाका को आउट किया था। श्रीलंका के खिलाफ पहले वनडे में उमरान मलिक बारहवें ओवर में पहली बार गेंदबाजी करने आए। इसके बाद उन्होंने अपना ही रिकॉर्ड तोड़ने में ज्यादा समय नहीं लिया।
अभी के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहिए Jansatta के साथ। धन्यवाद।